हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है आज की इस वीडियो में। तो आज की वीडियो में हम सीखेंगे एक बहुत ही सुंदर और डिजाइनर सेमी पटियाला सलवार की कटिंग और स्टिचिंग। तो देखिए फ्रेंड्स, अगर आपको ज़्यादा हैवी पटियाला सलवार बनानी है तो आपको साढ़े तीन या चार मीटर कपड़ा लेना है और आपको सेमी पटियाला सलवार बनानी है तो आपको ढाई मीटर कपड़ा लेना है। तो ये हम design के साथ बना के तैयार करेंगे। तो किस तरीके से कटिंग करनी है और कैसे आपको इस सलवार को बनाना है वो सारी चीज़ें इस वीडियो में आप स्टेप बाय स्टेप सीखेंगे। तो चलिए सबसे पहले तो हम सलवार की बेल्ट की कटिंग करेंगे। तो यहाँ पे मैं छः इंच की बेल्ट अटैच करूँगी। तो मैं यहाँ पे छः इंच पे एक मार्किंग कर लूँगी, ये देखिए इस तरीके से। इसके बाद में हम दो इंच इसमें नेफा फोल्ड करने के लिए एक्स्ट्रा मार्जिन रखेंगे। तो ये मैंने दो इंच पे निशान लगाया और इसको हमने सीधा कर लिया। अब यहाँ से हम इसकी कटिंग करेंगे। तो देखिए ये हमारी बेल्ट हो गई। अब हम design डालने के लिए इसमें से दो पट्टी कट करेंगे चार चार इंच चौड़ी। तो ये जो सलवार है ना, पहनने के बाद में बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगती है और इसका बहुत ज़्यादा ट्रेंड भी चल रहा है। तो इस तरह से हमने design डालने के लिए चार चार इंच की दो पट्टी कट कर ली है। अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले जो हमने ये design के लिए पट्टी कट करी है इनके ऊपर हम canvas paper चिपकाएंगे प्रेस से। ये देखिए इस तरीके से। ध्यान रहे बुकरम आपको नहीं चिपकानी है पेस्टिंग वाली, आपको canvas paper जो पतला वाला पेपर आता है वो आपको चिपका कर इस तरीके से इनको कट कर लेना है। अब देखिए इस तरह से मैंने इस पे चिपका लिया। अब यहाँ से हम पौना इंच इसको ऐसे फोल्ड करेंगे, इस तरीके से फोल्ड करके और इसकी हम प्रेस करेंगे। तो ये पूरी पट्टी के ऊपर मोड़ते हुए हमने प्रेस कर लेनी है। अब हम पौना इंच की दूरी से फिर से मोड़ेंगे और यहाँ पे भी हम प्रेस कर लेंगे। तो प्रेस करने से इसमें फिनिशिंग भी अच्छी आएगी और यहाँ पे हमारी हल्की हल्की मार्किंग हो जाएगी। तो यहाँ पे हम फिर इसमें पिनटक्स डालेंगे। तो वह सारी चीज़ मैं आपको आगे बताती जाऊंगी। अब हमने ये वाली जो साइड है यहाँ से एक पैर का कपड़ा अंदर की साइड ऐसे मोड़ देना है। तो ये कपड़ा भी मैंने इस तरीके से मोड़ लिया है। अब हम चलते हैं मशीन पे और यहाँ पर पिनटेक्स डालते हैं। तो ये देखिए जहाँ पर हमने ये प्रेस की है वहाँ से ही हम इसको ऐसे रखेंगे और इस पे हम एक सीधी सिलाई लगा लेंगे। तो यहाँ पे बिल्कुल हल्का सा मार्जिन लेते हुए आपको सिलाई लगानी है।
और अब हम दूसरी जगह पे भी इसी तरीके से पिनटक्स डाल लेंगे। ये देखिए, जहाँ पर हमने प्रेस की है वहीं पर हमको ये सिलाई लगानी है। ध्यान रहे नीचे वाला कपड़ा आपको सीधा करके रखना है, नहीं तो वो इसमें सिल जाएगा। तो इस तरीके से मैंने दो सिलाई लगा ली है। अब यहाँ पे मैंने एक वाइट कलर की lace ली है और ये जाली वाली lace है, ये आपको मार्केट में बहुत ही आसानी से मिल जाएगी और आपको ये कलरफुल में भी मिल जाएगी। अगर आपको सेम कलर की लगानी है तो आप सेम कलर की भी लगा सकते हैं। और अब हम इसको ऐसे मोड़ देंगे अंदर की साइड और यहाँ से इसको ऐसे मोड़ेंगे जहाँ पर हमने प्रेस की है और ऐसे हम इस पे सिलाई लगा लेंगे। तो ये हमने तैयार कर लिया है, आप देख सकते हो। अब इस पे हम अच्छे से प्रेस करेंगे। तो ये मैंने दोनों पट्टी बना के तैयार कर ली है। अब दोनों को हम आपस में इस तरीके से अटैच करेंगे। ये देखिए, तो यहाँ पे हम इतना ऊपर रखेंगे जो हमारी lace की किनारी है वो दब जाए और इस पर अच्छे से सिलाई लगा लेंगे फिनिशिंग के साथ में। तो ये मैंने इस पर सिलाई लगा ली है। अब हम अपनी सलवार की बाकी की कटिंग करेंगे। तो जितनी हमारी मोहरी है, मोहरी हमारी साढ़े तीन इंच है और छः इंच की हम इसमें बेल्ट अटैच करेंगे। तो टोटल हम साढ़े नौ इंच इसमें से माइनस करेंगे और अब जितनी हमारी सलवार की लंबाई है वहाँ पर हम मार्किंग करेंगे। तो मेरी सलवार की लंबाई उनचालीस इंच है, तो एक इंच मैंने इसमें सिलाई के लिए एक्स्ट्रा लिया है। मैंने यहाँ पे चालीस इंच पे मार्किंग कर ली है। अब यहाँ से भी हम इसको अलग कर देंगे। ये हमारी सलवार के जो बीच के पा, पार्ट्स होते हैं ये वही हैं, आप देख सकते हो। ये दोनों साइड के हो गए हैं। अब हम जो हमने मोहरी बना के तैयार की है इस मोहरी को हम अटैच कर लेंगे। ये देखिए, क्योंकि बीच के जो पल्लू हैं इनकी चौड़ाई हमने ज़्यादा रखी है तो हम आसानी से इन पे अटैच कर लेंगे मोहरी को और कली हम बाद में जोड़ेंगे। तो देखिए, यहाँ से मैंने कपड़े को फोल्ड करके सिलाई लगा ली। अब हम इस पे मोहरी को अटैच करेंगे। तो सेम इसी तरीके से हमको ये अटैच करनी है। हमारी lace की जो किनारी है वो दबाते हुए हम इस पे सिलाई लगाएंगे। तो लीजिए, हमने दोनों साइड की मोहरी अटैच कर ली है। अब हम ऐसे मिलाते हुए और इसको हम ऐसे मोड़ के रखेंगे। ये देखिए, और अब हम कली कट करेंगे। तो कली कट करने के लिए जो हमारा बचा हुआ कपड़ा है इसका हम इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पे देखिए, सबसे पहले आपको आसन नापना है। देखिए, हम छः इंच की इसमें बेल्ट अटैच करेंगे तो छः इंच को ऊपर हम माइनस करेंगे और यहाँ पे मैं साढ़े पंद्रह इंच का आसन ले रही हूँ क्योंकि आधा इंच सिलाई में चला जाएगा। और अब देखिए, इधर की साइड भी हम साढ़े पंद्रह इंच का ये आसन लेंगे और इस तरह से दोनों निशानों को मिला के हम यहाँ से इसकी कटिंग कर लेंगे। और ये हमारी दोनों साइड की जो कली हैं वो हमने कट कर ली है। ये दोनों साइड के लिए हमने चार कली कट करी हैं। ये देखिए, अब हम इन चारों को ऐसे बराबर रखेंगे और हम इस साइड में इनको ऐसे मोड़ लेंगे। और ऐसे मोड़ने के बाद जैसे हम नॉर्मल पटियाला सलवार में सिलाई लगाते हैं उसी तरीके से यहाँ पे सिलाई लगा लेंगे। और ये हमारी सलवार का आसन है तो यहाँ पे हम थोड़ी सी गुलाई देंगे। तो ये हमारी जो सलवार है उसकी कटिंग रेडी हो गई है और मोहरी डिज़ाइन भी हमने बना के रेडी कर लिया है। यहाँ पे इस तरीके से मोहरी पे हमें सिलाई लगानी है और यहाँ पे हम अपनी बेल्ट को अटैच करेंगे। तो देखिए, जैसे हम अपनी नॉर्मल पटियाला सलवार की सिलाई करते हैं सेम उसी तरीके से हमने इसकी सिलाई कर ली है। सारी प्लेट हमने आगे की तरफ डाली है, दो प्लेट हमने बैक साइड में डाली हैं और ये हमारा मोहरी डिज़ाइन भी बनके रेडी हो गया है। आप देख सकते हो कितनी सुंदर और ब्यूटीफुल डिजाइनर सलवार बनके हमारी रेडी हो गई है। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसी लगी है कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको मेरी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। आपका कोई भी क्वेश्चन है तो नीचे कमेंट्स ज़रूर करें। आज की वीडियो में बस इतना ही। Thank you.